तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे बीटेक सीएससी के एडवांटेजेस के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। और अगर आपने ट्वेल्थ की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि ट्वेल्थ की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो दोस्तों एडवांटेज है कि वो है दोस्तों हाई डिमांड। तो जैसा कि आपको पता है कि कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की जो फील्ड है वो काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रही है। तो आने वाले समय में जो इसकी डिमांड है वो और ज़्यादा बढ़ने वाली है। काफ़ी सारे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में सीएससी के कोर्स को काफ़ी ज़्यादा बढ़ चढ़ के करवाया जाता है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस कोर्स को करते हैं जो कि अपना इंटरेस्ट इस कोर्स में काफ़ी ज़्यादा दिखाते भी हैं। तो बीटेक सीएससी का जो कोर्स है वो दोस्तों चार वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल आठ सेमेस्टर होते हैं। और इस कोर्स के माध्यम से आप कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के काफ़ी सारी चीज़ें आप स्टडी करते हो। तो अगर आपसे मैं दूसरे एडवांटेज के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो वो है दोस्तों टेक्निकल स्किल्स। तो इस कोर्स के माध्यम से स्टूडेंट्स के अंदर जो टेक्निकल स्किल्स होती हैं वो डेवलप की जाती हैं। इसके माध्यम से आप जो काफ़ी टेक्निकल स्किल्स होती हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की, जैसे कि C plus plus, Java, Python etcetera जो लैंग्वेजेस होती हैं वो आपको स्टडी करवाई जाती हैं। और ठीक इसी के साथ आप computer architectures, algorithms, data structure etcetera चीज़ें भी आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स के माध्यम से तो आप टेक्निकल चीज़ें जो होती हैं वो आप स्टडी तो जरूर करते हो। अभी आपसे मैं तीसरे एडवांटेज के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं, जो है वर्सेटाइल करियर पाथ। तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद एक स्टूडेंट के लिए काफ़ी सारी जो जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं वो ओपन हो जाती हैं। आप सॉफ्टवेयर डेवलपर की फील्ड में जा सकते हो, आप डेटा एनालिस्ट बन सकते हो, आप नेटवर्क इंजीनियर बन सकते हो, आप कंप्यूटर हार्डवेयर एक्सपर्ट भी आप बन सकते हो। तो अगर आप एक एजुकेशन के करियर को अगर आप कंटिन्यू रखना चाहते हो तब आपके लिए जो मास्टर्स है यानी एमटेक का जो कोर्स है वो भी आप कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा कोर्स माना जाता है बीटेक सीएससी का, जो कि आज के टाइम में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे बीटेक सीएससी कोर्स के एडवांटेजेस के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।